College love story in Hindi Sagar की खुशी का ठिकाना नहीं था। वैलेंटाइन का यह दिन उसकी जिंदगी का सबसे यादगार दिन बन गया। शिखा को पाकर वो खुद को सबसे खुशनसीब समझने लगा। College story in Hindi Sagar Chaudhary एक मध्यम वर्गीय परिवार का लड्डी डी एच का था। पढ़ाई में अच्छा होने के साथ साथ वो हैंडसम और बहुत ही अट्रैक्टिव भी था। ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स की वजह से उसे शहर के बेस्ट कॉलेज में एडमिशन मिल गया था। शशांक सिंह, जो सागर का बहुत अच्छा दोस्त था, एक रिच फैमिली से बिलोंग करता था, वो उसी कॉलेज में पढ़ता था। शशांक के पापा एक सफल बिजनेसमैन थे, तो उसके घर में किसी चीज की कमी नहीं थी। शशांक के पास खुद की एक कार थी जिससे वो कॉलेज या घूमने फिरने जाता था। शशांक की अमीरी की वजह से कॉलेज की लड्डकियां खूब इंप्रेस्ड थीं शशांक से। शशांक दिल का अच्छा लड्डी का था। वो सागर को अपने भाई जैसा समझता था। दोनों साथ में शशांक की कार में घूमते और कॉलेज आते जाते थे। सागर को अच्छे और महंगे गिफ्ट्स देना शशांक को अच्छा लगता था। कॉलेज में बाकी स्टूडेंट्स सागर को भी अमीर समझते थे। शशांक के जन्मदिन की बात है, उसने अपने जन्मदिन पर एक शानदार पार्टी अरेंज की थी। कॉलेज के काफी स्टूडेंट्स आए हुए थे पार्टी में। उनमें से एक वो भी थी जिसने उस रात सागर को बेचैन कर दिया। शिखा नाम था उसका। इतनी खूबसूरत कि अप्सराएं भी शर्मा जाएं। बड्डी बड्डी सुंदर आंखें, लंबे काले बाल, सुंदर बदन, कुल मिलाकर कयामत थी वो। पार्टी में सभी की निगाहें शिखा को ही घूर रही थीं। सागर ने उसे देखा और पहली नजर में ही उसे प्यार हो गया। कुछ देर तक वो शिखा को देखता ही रह गया। सागर शिखा से बात करना चाहता था, पर सबके सामने उसे घबराहट हो रही थी। फिर भी उसने हिम्मत जुटाई और शिखा के पास गया, पर फिर उसकी हिम्मत ने जवाब दे दिया, वो कुछ नहीं बोल सका। पर सागर के दिल में एक चाहत की आग लग चुकी थी। अगले दिन कॉलेज में सागर के पूछने पर शशांक ने बताया कि शिखा उसी कॉलेज में साइकोलॉजी की स्टूडेंट है और काफी अमीर परिवार से है। सागर ने अपने मन की बात शशांक को बता दी। शशांक एक अच्छे दोस्त की तरह दोनों की फ्रेंडशिप करवाने की सोचने लगा। कुछ दिन सागर के बेचैनी में कटे और फिर वो दिन भी आ गया जब शशांक की कोशिश रंग लाई और उन दोनों की फ्रेंडशिप हो गई। सागर और शिखा की दोस्ती के कुछ और दिन बीत गए, पर सागर अपने दिल की बात शिखा से कह पाने की हिम्मत नहीं जुटा सका। शशांक को भी सागर चिंता होने लगी। चौदह फरवरी यानी वैलेंटाइन डे का दिन था। यह शशांक को सही मौका लगा सागर के लिए। उसने सागर को समझाया कि आज का दिन सबसे बेस्ट है शिखा को प्रपोज करने का, जा और उसे अपने दिल की बात बता दे।
सागर को शशांक की बात सही लगी और उसे सोचा, कब तक अपना प्यार दिल में दबाए रखूंगा, आज बोल ही देता हूं, फिर जो होगा देखा जाएगा। शशांक ने सरे इंतजाम कर दिए थे, अब सागर की बारी थी। सागर और शिखा काफी टाइम से एक अच्छे दोस्त थे। अब बस सागर को अपने प्यार का इजहार करना था शिखा के सामने। जब शिखा आई तो उसे देखते ही सागर का मन हुआ कि शिखा को गले लगा ले और आई लव यू बोल दे, पर उसने खुद पर कंट्रोल रखा और शिखा को हाय बोलकर कुछ देर उससे बात की। फिर उसने अपने दिल की बात शिखा से बताई और उसने प्रपोज कर दिया। सागर काफी हैंडसम था और शिखा भी उसे मन ही मन चाहने लगी थी। सागर के प्रपोज करते ही शिखा की धड़कनें बढ़ गईं। शर्म से उसकी बड्ढी और सुंदर आंखें झुक गईं। शर्माते हुए उसने अपनी खूबसूरत गुलाबी होंठों से मुस्कुराते हुए हां बोल दिया। दोनों खुश थे और उन्होंने एक दूसरे को गले लगाया। सागर की खुशी का ठिकाना नहीं था। वैलेंटाइन का यह दिन उसकी जिंदगी का सबसे यादगार दिन बन गया। शिखा को पाकर वो खुद को सबसे खुशनसीब समझने लगा। सभी ने उस दिन खूब जश्न मनाया। समय बीतता गया और कॉलेज का एक और साल बीत गया। अगले वैलेंटाइन के दिन भी शशांक ने सरे अरेंजमेंट कर दिए सागर और शिखा के लिए। शिखा को लेकर शशांक की कार में सागर घूमने निकला। दोनों पूरे दिन घूमते रहे और कब शाम हो गई पता ही नहीं चला। कार में ही बातें करते हुए एक समय ऐसा आया जब सागर को लगा कि शिखा उसे किश करना चाह रही है, क्योंकि शिखा लगातार उसके चेहरे की तरफ झुकती जा रही थी। सागर को भी कंट्रोल नहीं हुआ, उसने कार रोक दी और शिखा के गुलाबी होंठों पर एक किश किया। शिखा को अच्छा लगा और शर्म छोड़ ढककर उसने सागर को कस के पकड़ डी डियाच लिया और लगातार किश करने लगी। अब दोनों के अंदर की आग भदक उठी थी, उनका खुद पर कंट्रोल नहीं था। दोनों एक दूसरे में डूब जाने को तैयार थे। दोनों ने जमकर प्यार किया, हर एक अंग को किश किया और वो सब कुछ किया जो हमारे समाज में शादी के बाद करते हैं। जब दोनों के अंदर की आग ठंडी हो गई तब वे घर लौट आए। ये वाला वैलेंटाइन दोनों का और भी शानदार रहा। hindi love story समय अपनी गति से आगे बढ़ रहा था। कॉलेज खत्म हो चुका था। सागर को अच्छी जॉब मिल चुकी थी। शशांक अपने फैमिली बिजनेस में इन्वॉल्व हो गया था, पर शिखा को अभी और पढ़ाई करनी थी। सागर की जॉब की वजह से अब शिखा से काम ही मिल पाता था, पर जब भी मौका मिलता दोनों जरूर मिलते थे। जहां सागर बहुत ही सिंसियर और परवाह करने वाला लड्डी डी हक्का था, वहीं शिखा मस्त मौला स्वभाव की थोड़ी जिद्दी और बेपरवाह लड्डी की थी। सागर की एक खास आदत थी डायरी लिखना। उसमें वो अपनी और शिखा की भी हर बात लिखता था। एक बार संडे के दिन जब वो मिले तब सागर ने शिखा से शादी की बात कही, पर शिखा की बात सुनकर सागर हैरान रह गया। शिखा ने बोला, मुझे अभी बहुत कुछ करना है, मुझे स्टडी के लिए ऑस्ट्रेलिया जाना है अगले महीने।
मैंने जो टाइम बिताया तुम्हारे साथ वो बहुत अच्छा था, इसे भूल नहीं पाऊंगी मैं। कॉलेज का सबसे हैंडसम और इंटेलिजेंट एलडीडीडीएच का मेरा बॉयफ्रेंड था, मेरे लिए बड़ी ही बात है। लेकिन हम दोनों का स्टेटस मैच ही।